प्यारे बच्चों, नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले अंक में हम आपकी कक्षा 10 की राजनीति विज्ञान की पुस्तक लोकतांत्रिक राजनीति भाग दो के पार्ट छः राजनीतिक दल पर चर्चा कर रहे थे। अब तक हमने पढ़ा था कि राजनीतिक दल का अर्थ क्या है, राजनीतिक दल के तीन प्रमुख घटक कौन से हैं, राजनीतिक दलों के कार्य क्या हैं, राजनीतिक दल क्यों जरूरी हैं और साथ ही हमने पढ़ा था कि एक दलीय, द्विदलीय और बहुदलीय व्यवस्था क्या होती है और यह किन देशों में है, इन व्यवस्थाओं के तुलनात्मक लाभ हानि क्या है और सभी देशों के लिए एक आदर्श दलीय व्यवस्था क्या हो सकती है। अंत में हमने राजनीति की नैतिक ताकत पर बात की थी और समझा था कि जन आंदोलन से जुड़े लोगों को अपना अलग राजनीतिक दल क्यों बनाना चाहिए। अब हम इस पाठ पर इससे आगे की बातचीत करते हैं। बच्चों, अब हम बात करेंगे राजनीतिक दलों में जन भागीदारी की। प्रायः यह कहा जाता है कि दुनिया में राजनीतिक दल ही एक ऐसी संस्था है जिस पर लोग सबसे कम भरोसा करते हैं। फिर भी राजनीतिक दलों के कामकाज में लोगों की भागीदारी का स्तर काफी ऊंचा है। स्वयं को किसी राजनीतिक दल का सदस्य बताने वाले भारतीयों का अनुपात कनाडा, जापान, स्पेन और दक्षिण कोरिया जैसे विकसित देशों से भी अधिक है। पिछले चार दशकों के दौरान भारत में राजनीतिक दलों की सदस्यता का अनुपात धीरे-धीरे बढ़ता गया है। स्वयं को किसी राजनीतिक दल का नजदीकी बताने वालों का अनुपात भी इस अवधि में बढ़ता गया है। इसलिए आपको आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी विश्व का सबसे बड़ा राजनीतिक दल बन गई है और इसकी सदस्य संख्या 10 करोड़ के भी पार पहुंच गई है। बच्चों, अब हम बात करते हैं राजनीतिक दलों के प्रकार की। दुनिया के संघीय व्यवस्था वाले लोकतंत्रों में दो तरह के राजनीतिक दल होते हैं। संघीय इकाइयों में से सिर्फ एक इकाई में अस्तित्व रखने वाले दल और अनेक या संघ की सभी इकाइयों में अस्तित्व रखने वाले दल। भारत में भी यही स्थिति है। कई पार्टियां सारे देश में फैली हुई हैं और उन्हें राष्ट्रीय पार्टी कहा जाता है। इन दलों की विभिन्न राज्यों में इकाइयां हैं और कुछ दल ऐसे हैं जो केवल एक या दो राज्यों में ही हैं। राष्ट्रीय दलों की सारी इकाइयां राष्ट्रीय स्तर पर लागू होने वाली नीतियों, कार्यक्रमों और रणनीतियों को ही मानती हैं।
बच्चों, भारत के हर राजनीतिक दल को चुनाव आयोग में अपना पंजीकरण कराना पड़ता है। वैसे तो चुनाव आयोग सभी दलों को समान मानता है, लेकिन यह बड़े और स्थापित दलों को कुछ विशेष सुविधाएँ भी देता है। इन्हें अलग चुनाव चिन्ह दिया जाता है, जिसका प्रयोग पार्टी के अधिकृत उम्मीदवार ही कर सकते हैं। इस विशेषाधिकार और कुछ अन्य लाभ पाने वाले दलों को मान्यता प्राप्त दल कहते हैं। बच्चों, चुनाव आयोग ने स्पष्ट नियम बनाए हैं कि कोई दल कितने प्रतिशत वोट और सीट जीतकर मान्यता प्राप्त दल बन सकता है। बच्चों, जब कोई पार्टी राज्य विधानसभा के चुनाव में पड़े कुल मतों का छह प्रतिशत या उससे अधिक प्राप्त करती है और कम से कम एक लोकसभा तथा दो विधानसभा सीटों पर जीत दर्ज करती है तो उसे अपने राज्य के राजनीतिक दल के रूप में मान्यता मिल जाती है। वैकल्पिक रूप से यदि कोई दल राज्य की प्रति 25 लोकसभा सीटों पर एक या उसके अनुपात में लोकसभा की सीट जीतता है तो उसे भी राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता मिल जाती है। इसके अतिरिक्त यदि कोई दल राज्य की विधानसभा की कुल सीटों का न्यूनतम तीन प्रतिशत या न्यूनतम तीन प्रतिशत सीटें जीतता है, तब भी उसे राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता मिल जाती है। यदि कोई दल लोकसभा और विधानसभा की एक भी सीट नहीं जीतता, लेकिन उसे राज्य में पड़े कुल वोटों के आठ प्रतिशत वोट मिल जाते हैं, तब भी उसे राज्य स्तरीय दल की मान्यता मिल जाती है। अगर कोई दल कम से कम तीन अलग-अलग राज्यों में लोकसभा की दो प्रतिशत सीट जीत लेता है अथवा चार या अधिक राज्यों में कुल पड़े वोटों के छह प्रतिशत वोट और कम से कम चार लोकसभा सीट जीत लेता है तो उसे राष्ट्रीय दल कहा जाएगा। इसके अतिरिक्त यदि किसी दल को कम से कम चार राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता मिली हो, तब भी उसे राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता मिलेगी। बच्चों, इस वर्गीकरण के हिसाब से 2020 में भारत में आठ राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल का दर्जा दिया गया है और तिरपन दलों को राज्य स्तरीय दलों का दर्जा दिया गया है। बच्चों, अब हम भारत के आठ राष्ट्रीय दलों के बारे में संक्षेप में चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की, जो कि भारत का ही नहीं अपितु विश्व के प्राचीनतम राजनीतिक दलों में से एक है। इस दल का गठन अठारह में हुआ था और तब से अब तक इसमें कई विभाजन हो चुके हैं। स्वतंत्रता बाद से लंबी अवधि तक केंद्र और राज्यों में कांग्रेस की ही सरकार रही है। यह दल मध्यम मार्गी है और इसने धर्मनिरपेक्षता और कमज़ोर वर्गों तथा अल्पसंख्यक समुदायों के हितों को अपना मुख्य एजेंडा बनाया है। यह दल उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनाई गई नई आर्थिक नीति का समर्थक है, लेकिन यह इस बात का भी दावा करता है कि यह इन नीतियों का निर्धनों और निर्बल वर्गों पर बुरा असर ना पड़ने देने के लिए भी कृत संकल्प है। जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में इस दल ने भारत को एक आधुनिक, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने का प्रयास किया। जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, नरसिंह राव और मनमोहन सिंह इस दल की ओर से भारत के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर के विभाजन के बाद से कुछ समय को छोड़कर अधिकांश समय तक इस दल के अध्यक्ष एक ही परिवार के सदस्य रहे हैं। वर्तमान में सोनिया गांधी इस दल की अंतरिम अध्यक्ष हैं। 2004 से 2014 तक इस दल के नेतृत्व में संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन की सरकार चली थी। 2014 से इस दल का चुनावी पराभव दिखाई देता है। 2014 और 2019 में यह दल लोकसभा की क्रमशः 44 और बावन सीटें ही जीत पाया है और इसलिए इसे विपक्ष के नेता का आधिकारिक पद भी नहीं मिल पाया है। बच्चों, अब हम बात करते हैं भारतीय जनता पार्टी की, जो केवल भारत ही नहीं अपितु पूरे विश्व का सबसे बड़ा राजनीतिक दल है। पुराने भारतीय जनसंघ को पुनर्जीवित करके 1980 में भाजपा का गठन किया गया था। यह दल भारत की प्राचीन संस्कृति और मूल्यों से प्रेरणा लेकर मजबूत और आधुनिक भारत बनाने के लक्ष्य के लिए काम करता है। भारतीय राष्ट्रवाद और राजनीति की अवधारणा में सांस्कृतिक राष्ट्रवाद या हिंदुत्व एक प्रमुख तत्व है। कश्मीर को विशेष दर्जा देने वाली धारा 370 की समाप्ति, अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण, समान नागरिक संहिता, धर्मांतरण पर रोक और विश्व में भारत को एक सम्मानपूर्ण स्थान दिलाना आदि इस दल के प्रमुख चुनावी मुद्दे रहे हैं। यह दल नई आर्थिक नीति का भी समर्थक है और उद्यमियों और व्यापारियों को अधिकतम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस उपलब्ध करवाने के लिए कृत संकल्प है। 1990 के दशक में राम मंदिर आंदोलन के कारण इस दल के समर्थन का आधार काफी व्यापक हुआ है। पहले देश के उत्तरी और पश्चिमी तथा शहरी इलाकों तक ही सीमित रहने वाले इस दल ने इस दशक में दक्षिण, पूर्व, पूर्वोत्तर तथा देश के ग्रामीण इलाकों में अपना आधार बढ़ाया है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन का नेतृत्व करते हुए यह दल सत्ता में आया और अटल बिहारी वाजपेयी इस दल की ओर से पहले प्रधानमंत्री बने।
2004 और 2009 के लोकसभा चुनावों में यह मुख्य विपक्षी दल बना रहा। नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में 2014 और 2019 के लोकसभा चुनावों में इस दल ने अपने दम पर पूर्ण बहुमत प्राप्त कर लिया। वर्तमान में नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्रित्व में इस दल की केंद्र में और अनेक राज्यों में सरकार है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी, दीनदयाल उपाध्याय, बलराज मधोक, अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी और नरेंद्र मोदी इस दल के प्रमुख नेता रहे हैं। बच्चों, अब हम बात करते हैं बहुजन समाज पार्टी की। काशीराम के नेतृत्व में इस दल का गठन उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। इस दल का दावा है कि केवल यह दल ही बहुजन समाज का प्रतिनिधित्व करता है और यह बहुजन समाज के लिए सत्ता प्राप्त करने का प्रयास कर रहा है। बहुजन समाज में दलित, आदिवासी, पिछड़ी जातियाँ और धार्मिक अल्पसंख्यक शामिल होते हैं। यह दल साहू महाराज, महात्मा फुले, पेरियार और अंबेडकर के विचारों और शिक्षाओं से प्रेरणा लेता है। दलितों और निर्बल वर्गों के लोगों के कल्याण और उनके हितों की रक्षा के मुद्दों पर यह दल सबसे अधिक सक्रिय रहता है। इस दल का मुख्य आधार उत्तर प्रदेश में है, परंतु मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, दिल्ली और पंजाब में भी यह पार्टी अपना शक्तिशाली आधार बना चुकी है। अलग-अलग पार्टियों से अलग-अलग अवसरों पर समर्थन लेकर इस दल ने उत्तर प्रदेश में तीन बार सरकार बनाई है। 2014 के लोकसभा चुनावों में इस दल को सबसे बड़ा झटका लगा जब यह एक भी लोकसभा सीट नहीं जीत पाया। 2019 के लोकसभा चुनावों में समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन के कारण यह दल 10 लोकसभा सीटें जीतने में सफल रहा, लेकिन अब इस दल का आधार संकुचित हो रहा है। स्वर्गीय काशीराम और मायावती इस दल के प्रमुख नेता हैं। बच्चों, अब हम बात करते हैं भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी अर्थात सीपीआईएम की, इसे माकपा भी कहते हैं। इस दल की स्थापना 1964 में हुई थी। इस दल को मार्क्सवाद लेनिनवाद में आस्था है। यह दल समाजवाद, पंथ निरपेक्षता और लोकतंत्र का समर्थक है तथा साम्राज्यवाद और सांप्रदायिकता का विरोधी है। यह दल भारत में सामाजिक आर्थिक न्याय का लक्ष्य साधने में लोकतांत्रिक चुनावों को सहायक और उपयोगी मानता है। इस दल का मजबूत आधार पश्चिम बंगाल, केरल और त्रिपुरा में रहा है।
वाम मोर्चे का नेतृत्व यही दल करता है। पश्चिम बंगाल में यह दल 2011 तक लगातार 30 वर्षों तक सत्ता में रहा। त्रिपुरा में यह दल 2018 तक सत्ता में रहा। वर्तमान में पश्चिमी बंगाल और त्रिपुरा में इसका आधार खिसक चुका है, लेकिन वाम मोर्चे के नेता के रूप में केरल में यह आज भी सत्ता में है। गरीबों, कारखाना मजदूरों, खेतीहर मजदूरों और बुद्धिजीवियों के बीच इस दल की अच्छी पकड़ रही है। यह दल नई आर्थिक नीति का विरोधी है। 2004 में बनी संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन सरकार को इसने बाहर से समर्थन दिया था। Jyoti Basu, A K Gopalan, E M S Namboodiripad, Harkishan Singh Surjeet, Prakash Karat और सीताराम येचुरी आदि इस दल के प्रमुख नेता रहे हैं। बच्चों, अब हम बात करते हैं भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी यानी सीपीआई की। इस दल की स्थापना 1925 में कानपुर में की गई थी। मार्क्सवाद, लेनिनवाद, पंथ निरपेक्षता और लोकतंत्र में आस्था इस दल की मुख्य विचारधारा है। यह अलगाववादी और सांप्रदायिक शक्तियों की विरोधी रही है। यह दल संसदीय लोकतंत्र को मजदूर वर्ग, किसानों और गरीबों के हितों को आगे बढ़ाने का एक उपकरण मानता है। 1964 की फूट में माकपा इससे अलग हो गई और इसके बाद से इसका आधार सिकुड़ता चला गया। लेकिन केरल, पश्चिम बंगाल, पंजाब, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में इसका कुछ जनाधार बचा हुआ है। 2004 में वाम मोर्चे के घटक के रूप में इसने संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन सरकार को बाहर से समर्थन दिया था। M N Roy, Somnath Chatterjee, E M S Namboodiripad, Indrajit Gupta आदि इस दल के मुख्य नेता रहे हैं। राष्ट्रीय मोर्चा वाम मोर्चा की सरकार में इंद्रजीत गुप्ता गृह मंत्री भी रहे थे। यह अब तक का इकलौता अवसर रहा है जब कोई वाम दल केंद्र सरकार में शामिल हुआ था। बच्चों, अब हम बात करते हैं राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की। 1999 में सोनिया गांधी के विदेशी मूल के मुद्दे पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में विभाजन हुआ और शरद पवार, पी ए संगमा, तारिक अनवर और प्रफुल्ल पटेल जैसे नेताओं ने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की स्थापना की। प्रारंभ में इस दल का मुख्य प्रभाव महाराष्ट्र, मेघालय, मणिपुर और बिहार में था। लोकतंत्र, गांधीवाद, पंथ निरपेक्षता, समता, सामाजिक न्याय और संघवाद में आस्था इस दल की मुख्य विचारधारा है। यह दल भारत के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री जैसे प्रमुख पदों को केवल भारत में पैदा होने वाले नागरिकों के लिए ही आरक्षित कराना चाहता है। बाद में कांग्रेस से मिलकर इसने महाराष्ट्र में सरकार बनाई।
2004 से 2014 तक यह संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन सरकार में भी शामिल रहा। 2012 में इसका विभाजन हो गया और पीए संगमा को इस दल से निष्कासित कर दिया गया। सत्रहवीं लोकसभा में इसके चार सांसद हैं। वर्तमान में इस दल ने शिवसेना और कांग्रेस के साथ मिलकर महाअघाड़ी नाम का गठबंधन बनाया है और महाराष्ट्र में इन्होंने सरकार बना ली है। बच्चों, अब हम आते हैं नेशनल पीपल्स पार्टी पर। 2012 में राष्ट्रपति पद के चुनाव के समय एनडीए ने पीए संगमा को राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया। संगमा राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता थे और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन सरकार में शामिल थी। शरद पवार आदि ने संगमा को एनडीए का राष्ट्रपति उम्मीदवार बनने से मना किया, किंतु संगमा नहीं माने। अतः राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी ने संगमा को पार्टी से निष्कासित कर दिया। फलस्वरूप पीए संगमा ने 2013 में नेशनल पीपल्स पार्टी का गठन किया। इस दल का मुख्य आधार मेघालय में है और वर्तमान में वहाँ इसकी सरकार भी है। इसके अतिरिक्त उत्तर पूर्व के अन्य राज्यों में भी इसका आधार है। राष्ट्रीय दल का दर्जा पाने वाली उत्तर पूर्व की यह पहली पार्टी है। यह एनडीए का घटक है और सत्रहवीं लोकसभा में इसका एक सांसद है। बच्चों, अब हम आते हैं आठवें और अंतिम राष्ट्रीय दल अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस पार्टी पर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुई फूट के कारण ममता बनर्जी ने पश्चिम बंगाल में इसकी स्थापना की। माँ माटी मानुष की विचारधारा में विश्वास करने वाला यह दल सांप्रदायिकता विरोधी और बंगला राष्ट्रवाद का समर्थक है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में अटल बिहारी वाजपेयी की गठबंधन सरकार और संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन सरकारों में यह दल केंद्र की सरकारों में भागीदार रहा है। इसका मुख्य जनाधार पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा में है। हालाँकि वर्तमान में पश्चिम बंगाल में भाजपा के उभार के कारण इसका जनाधार कुछ सिमटा है। पश्चिम बंगाल में 2011 से वर्तमान तक इसी दल की सरकार रही है। सत्रहवीं लोकसभा में इस दल के 22 सांसद हैं और यह आक्रामक विपक्ष की भूमिका निभाता है। बच्चों, अब हम बात करते हैं प्रांतीय दलों या राज्य स्तरीय दलों की। आमतौर पर इन्हें क्षेत्रीय दल भी कहा जाता है, पर इनमें से कई दलों की दृष्टि राष्ट्रीय है। इनमें से कुछ अखिल भारतीय दल हैं, लेकिन इन्हें सफलता कुछ ही प्रांतों में मिल पाई है। समाजवादी पार्टी, जनता दल यूनाइटेड, राष्ट्रीय जनता दल आदि का राष्ट्रीय स्तर पर राजनीतिक संगठन है।
और इनकी कई राज्यों में इकाइयाँ हैं। बीजू जनता दल, सिक्किम लोकतांत्रिक मोर्चा, मिजो नेशनल फ्रंट जैसी पार्टियाँ अपनी क्षेत्रीय पहचान बनाने के लिए प्रयासरत हैं। पिछले चार दशकों में प्रांतीय दलों की संख्या और ताकत में वृद्धि हुई है। इससे भारतीय संसद विविधताओं से और अधिक संपन्न हुई है। उन्नीस सौ नवासी से 2014 तक लोकसभा में किसी भी राष्ट्रीय दल को पूर्ण बहुमत नहीं मिल पाया था, जबकि क्षेत्रीय दलों की ताकत बढ़ी थी। अतः यह अवधि गठबंधन सरकारों के युग के रूप में जानी जाती है। एक अर्थ में इससे हमारे देश में संघवाद और लोकतंत्र मजबूत हुए थे, लेकिन इसके कारण कई बार सरकारें अपनी अवधि पूर्ण करने से पहले ही गिर गई थीं और सरकारें राष्ट्रीय महत्व के निर्णय लेने में कई बार असमर्थ भी हो गई थीं। तो बच्चों, अब हम आते हैं आपके पसंदीदा खंड प्रश्नोत्तरी पर। तो आज का हमारा पहला सवाल है, दक्षिण एशिया में राजनीतिक दलों के कामकाज के बारे में कौन सा कथन सही है? आपके विकल्प हैं क, राजनीतिक दलों के कामकाज में लोगों की भागीदारी का स्तर काफी ऊंचा है। ख, बहुत कम लोग ही राजनीतिक दलों के कामकाज में भाग लेते हैं। ग, दोनों कथन असत्य हैं और घ, दोनों कथन सत्य हैं। तो बच्चों बताइए क्या है सही उत्तर? जी हाँ, सही बताया आपने, सही उत्तर है क। तो बच्चों अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। श्यामा प्रसाद मुखर्जी, दीनदयाल उपाध्याय तथा बलराज मधोक किस दल के प्रमुख नेता रहे हैं? आपके विकल्प हैं क, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, ख, भारतीय जनता पार्टी, ग, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और घ, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी। तो बच्चों बताइए क्या है सही उत्तर? जी हाँ, सही कहा आपने, इसका सही उत्तर है ख, भारतीय जनता पार्टी। तो बच्चों अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। राष्ट्रीय दल और प्रांतीय दल में मुख्य अंतर है। अब आपके विकल्प हैं क, राष्ट्रीय दल का दृष्टिकोण राष्ट्रीय होता है और प्रांतीय दल का दृष्टिकोण क्षेत्रीय होता है। ख, राष्ट्रीय दल में शामिल नेताओं की योग्यता प्रांतीय दलों के नेताओं से अधिक होती है। ग, चुनाव आयोग पिछले चुनावों में विभिन्न दलों को मिले मत प्रतिशत और सीटों की संख्या के आधार पर तय करता है कि कौन सा दल राष्ट्रीय होगा और कौन सा प्रांतीय। और घ, राष्ट्रीय दल अपेक्षाकृत पुराने होते हैं और प्रांतीय दल अपेक्षाकृत नए होते हैं। तो बच्चों क्या होगा इसका सही जवाब? जी हाँ, इसका सही उत्तर है ग। तो अब चलते हैं अगले प्रश्न पर।
1964 की फूट से जो दो दल अलग हुए थे वे हैं, अब आपके विकल्प हैं क भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, ख भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस पार्टी, ग राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और नेशनल पीपल्स पार्टी और घ भाकपा और माकपा। तो बच्चों, इसका क्या उत्तर सही है? जी हाँ, सही कहा, सही उत्तर है घ। 1964 की फूट के बाद भाकपा यानी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और माकपा यानी मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी अलग हुए थे। तो बच्चों, अब आपके लिए अगला प्रश्न, किस पार्टी का चुनाव चिन्ह गेहूं की बालियां और हसिया है? तो आपके विकल्प हैं क नेशनल पीपल्स पार्टी, ख भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, ग भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी और घ अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस पार्टी। तो बच्चों बताइए क्या है इसका सही उत्तर? जी हाँ, आपने ठीक कहा, इसका सही उत्तर है ख भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी। और बच्चों, अब हम आते हैं आज के अंतिम प्रश्न पर। अंतिम प्रश्न आपको कथन और कारण के रूप में दिया गया है। तो कथन जिसे हम ए कहेंगे वह है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जनाधार पहले की तुलना में बहुत सिकुड़ गया है। और कारण जिसे हम आर कहेंगे, 2014 और 2019 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को क्रमशः 44 और बावन सीटें ही मिल पाईं और वह आधिकारिक रूप से विपक्ष के नेता का पद भी नहीं पा सकी। तो अब आपके विकल्प हैं क, ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। ख, ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ग, ए तथा आर दोनों ही गलत हैं और घ, ए सही है लेकिन आर गलत है। तो बच्चों बताइए क्या होगा इसका सही उत्तर? जी हाँ, सही कहा आपने, इसका सही उत्तर है क। तो बच्चों, इसके साथ ही हम राजनीतिक दल पाठ पर अपनी आज की चर्चा यहीं समाप्त करते हैं। आशा है आपको यह चर्चा उपयोगी और रुचिकर लगी होगी। अगले अंक में फिर आपसे भेंट होगी, तब तक के लिए नमस्कार।